हेलो स्टूडेंट, अभी हम class 11 का Excerise 9.2 क्वेश्चन नंबर 16 हम करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 16 ये इंपॉर्टेंट है और ये बहुत बड़ा है, ये 6 नंबर में क्वेश्चन आता है। इसमें दो नंबर्स के बीच, बीच में जो है ना इन्फिनिटी नंबर जो है ना निकालना है, एन नंबर निकालना है। तो ये हम देखते हैं कैसे हम निकाल सकते हैं। तो हम लेट कर लेते हैं, let A one, A two, A three, dash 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 A M, ठीक है। बी एम नंबर है, M number between 1 and 31, ठीक है, सच that, तो ये आपका हो गया 1, A one, A two, A three, dash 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 A M, फिर 31, ठीक है, is an A P हो गया आपका। तो इसमें आप देख रहे हो ए इक्वल टू 1 है और बी इक्वल टू आपका 31 है। तो डी निकालने का फॉर्मूला होता है इसमें B minus A, B minus A by N plus one, ये हम पहले लिखवा चुके हैं। 31 माइनस वन बाई एम प्लस वन, ये हो गया thirty by M plus one, ये डी हमारा हो गया। अब हम जो है ना ए वन निकाल लेते हैं। ए वन इक्वल टू हो गया ए प्लस, ए प्लस, हाँ नहीं, हमको क्वेश्चन में सेवन, ए सेवेंथ निकालना है, तो हम ए सेवेंथ निकाल लेते हैं। तो ए सेवेंथ हो ए प्लस सेवन डी। अब ये सेवन डी इसलिए होगा कि यहाँ से आप जो काउंट करोगे ना यहाँ से, तो ये 1 हो जाएगा, 2 3 4, इस तरह से 5 6 7, 7 नंबर जाओ तो वहाँ 8 8 8 पोजीशन पर जो है ना पहुँचेगा ये 7 नंबर। तो इसलिए हम ए प्लस सेवन डी ही लिखते हैं। तो ए का जो वैल्यू है ये हमारा क्या है, 1 है, ठीक है, और डी का जो 7 हो गया, और डी का जो वैल्यू है हमारा thirty by M plus one है। तो इसको हम सोल्व कर लेते हैं। 1 प्लस ये हो जाएगा two hundred ten by M plus one, इसको एलसीएम ले लेते हैं, ये हो गया M plus one plus two hundred ten, तो ये हो जाएगा M plus two hundred eleven by M plus one. अब इसका आगे का देखते हैं, इसके आगे है, अब इसमें निकालना है ए सेवेंथ हो गया और A M minus one S term निकालना है, तो ये हो जाएगा A plus M minus one D, ठीक है। ए आपका 1 है, ये एम माइनस वन है ही, डी है आपका thirty by M plus one. इसको सॉल्व कर लेते हैं एलसीएम लेके एम प्लस वन, तो यहाँ पर M plus one plus thirty M minus thirty, तो ये हो जाएगा आपका thirty one M minus twenty nine by M plus N. अब क्वेश्चन में जो है ना आपको दिया हुआ है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपको दिया हुआ है आपका अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन लिखेंगे। अब लिखेंगे A seven by A M minus N निकालना है आपको, ये दिया हुआ है फाइव बाई नाइन। अब इसके अकॉर्डिंग सोल्व करेंगे तो ए सेवन की जो वैल्यू आई है वो लिखेंगे M plus two hundred eleven by M plus one, और इसका वैल्यू आया है thirty one M minus twenty nine by M plus one. इससे और ये कैंसिल कर देते हैं। अब फिर सोल्व करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना तो नाइन एम प्लस हो जाएगा two hundred eleven equal to five के साथ हो जाएगा thirty one mine thirty one M minus twenty nine. ठीक है, अब इसको हम सोल्व करते हैं। अब इसको सोल्व करते हैं तो ये हो जाता है हमारा nine M plus one eight nine nine multiply करके ये one fifty five M minus one forty five, ये हो जाता है nine M minus one fifty five M equal to minus one forty five minus one eight nine nine. ठीक है, इसको सोल्व कर लेते हैं, minus one forty six M equal to minus two zero four four होता है, तो एम इक्वल टू हो जाएगा minus two zero four four by minus one four six, ये कैंसिल आउट हो जाएगा फोर्टीन टाइम्स। ठीक है, तो एम, एम इक्वल टू आपका हो गया फोर्टीन। ये वाली वैल्यू आपको निकालना था। Thank you student.